नमस्कार मनी गुरू के इस खास पेशकर्ष में आप सभी का स्वाधत है मैं हूं स्वाती रायना अगर आप मुच्रिफर्ण में निवेश करना चाहते हैं लेकिन फिर भी बाजार के अस्थिरता से डरते हैं और कम जोकिम का निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए डिविडेंट इल्फंड सही हो सकते हैं डिविडेंट इल्फंड मतलब उन कमपनियों में निवेश जो काफी ज़्यादा आपको डिविडेंट देती हैं और बाजार की अस्थिरता से इन पर कम इंपाक्ट पड़ता है नियमित आयक अभी एक अच्छा जरिया है ये डिविडेंट इल्फंड पर आज हम करने वाले हैं चर्चा हमाई साथ खास महमान है मनी फ्रंड के CEO मोहिद गांग मोहिद बहुत स्वागत करते हैं हम आपका मनी गुरु में आज क्यूंकि बाजार का महौल ही ऐसा है कोई हमसे जानना चाहता है कोई ऐसा निवेश option बताईए जो कि अस्थिर बाजार में भी बहुत कम impacted हो जिसका असर अस्थिर बाजार का उस पर कम असर पड़े हैं जी स्वाती गूड इवनिंग और देखे काफी अच्छी बात है कि हम आज इस topic पर discussion कर रहे हैं काफी कम अमूमन मैंने देखा है कि इस category के उपर में कहीं पर भी चड़चा होती है तो यह चुपीवी सी category है जो की बढ़ते वे market में या काफी growth oriented markets में इतना जादा इसके बारे में discussion नहीं होता तो सबसे पहले यह समझते हैं कि dividend yield theme या dividend yield category होती क्या है यह category ऐसी है जहांपर की निवेश उन stocks में किया जाता है जिनका dividend yield जो है वो काफी high है इसका मतलब कि ऐसे stocks ऐसे चुनिंदा share जिनको जो बहुत जादा dividend देते हैं जिनका market के average rate of dividend से जादा dividend आता है साल दर साल तो उस तरह के stocks को का चुनाव होता है इन इस fund के अंदर में अब स्वाती समझने की बात यहां पर यह है कि यह dividend इतना अच्छा जो देती है कंपनिया यह कैसे दे पाती है यह वो कंपनिया होती है जिनकी profitability बहुत हाई है जिनका cash flow बहुत अच्छा है ऐसे अमूमन हर company बहुत अच्छा dividend नहीं दे सकती है जहां पर high debt है जहां पर बहुत जादा loan ले रखा है जहां पर काफी जादा capital expenditure चल रहा है या फिर जहां पर profitability नहीं है बहुत सारी ऐसी company भी आजकल आ गई है जो नई तरह की tech companies है वहाँ पर profitability नहीं है इतनी राइट तो यह जो company है यह dividend नहीं दे सकती है dividend कौन company अच्छा देती है अमूमन बहुत अच्छी FMCG companies जिनका cash flow बहुत अच्छा है या फिर PSU company जो की सरकार के लिहाज में काफी बड़ा dividend देती है साल दर साल और भी जो company जिनका profitability है cash flow बहुत अच्छा है तो देखा गया है अकसर की घिरते वे market में इन companies पर बहुत कम प्रभाव पड़ता है because यहाँ पर आपकी dividend yield एक तरह से तै होती है इनका cash flow बड़ा अच्छा होता है IT companies हो गई अभी Infosys, TCS इस तरह की कमपनिया है जो की साल दर साल dividend देंगी ही देंगी क्योंकि वो बहुत बड़े cash flow पर बैठी होती है तो इस तरह के stocks का चुनाव होता है dividend yield funds के अंदर गत और इसलिए ऐसा माना जाता है कि ये जो category उतार चड़ाव कम देखने को मिलता है वो काफी अच्छी companies का portfolio होता है जिनका regular cash flow आता रहता है तो इसलिए dividend yield जो theme है वो गिरते वे बजार में ऐसा समझा जाता है कि एक तरह से एक cushion का काम करती है ऐसा नहीं कि ये category नहीं गिरेगी अगर बाजार घिरेगा तो इसको भी असर आएगा बट कम असर आएगा क्योंकि जो companies हैं इसका underline जो portfolio है वो बहुत ही stable portfolio होता है तो डिविदेन yield fund क्या होते हमने आपसे समझा मतलब जब भी हम बाजार में अभी एक correction का माहौल देख रहा है एक दिन बाजार अच्छा करता है दूसरे दिन बाजार में गिरावट नजर आती है तो ऐसे में dividend yield में निवेश करने के एक निवेशक के लिए अगर मैं pointed फाइदे आपसे समझूं तो वो क्या होंगे portfolio में कोई किसी को dividend yield fund के लिए आप क्यूं suggest करेंगे दूसरा लगबग कितना percentage एक dividend yield fund में किसी को निवेश करना चाहिए जी स्वाती देखिए ये जो एक fund है ये आपके equity allocation का ही part होगा सबसे पहले तो ये समझना होगा कि ये equity है ये volatile है इसमें भी उतार चड़ाव आएगा हाला कि compared to your mid cap funds या फिर small cap funds या multi cap, flexi cap funds इसमें जो उतार चड़ाव है ये इसमें जो volatility है वो थोड़ी कम रहती है तो यहाँ पर आप ऐसे निवेशक जो की थोड़े conservative है जिने equity में बने रहना है पर थोड़ा conservative तरीके से बने रहना है वो इस dividend yield fund का चुनाव कर सकते हैं दूसरा category of निवेशक ऐसा होगा जिने की regular income की दरकार है तो dividend yield funds की सबसे खास बात ये होती है स्वाती कि वे लगातार हर साल dividend जरूर डेक्लेयर करते हैं तो जहाँ पर जिने regular income की आवशकता है अपने funds से तो वहाँ पर वो dividend yield fund का चुनाव भी कर सकते हैं यहाँ पर हम थोड़ी देर बाद हाला कि इसके taxation पर जर्चा कर लेंगे थोड़ा सा tax का एंगल आता है यहाँ पर जिने regular income की दरकार है dividend yield funds होते हैं वो regular dividend भी declare करते हैं तो वो एक category के लिए भी ये fund काफी अच्छा माना जाता है और तीसरा जैसा मैंने आपको बोला कि आप अपने equity portfolio की overall volatility को कम करना चाहते हैं risk को कम करना चाहते हैं अपने portfolio में diversification बढ़ाना चाहते हैं तब भी आप इस तरह की एक theme को शामिल कर सकते हैं किसी भी portfolio में 5-10% 10% तक का allocation किया जा सकता है इस theme में स्वाती conservative theme है अगर आप बहुत जादा conservative निवेशक है तो थोड़ा जादा भी कर सकते हैं बट 10% तक निवेश इसमें किया जा सकता है कौन निवेश करें आपने जैसे इसमें बताया कि कम जोखिम वाले निवेशक इसमें निवेश कर सकते हैं निवेशक के लिए भी अच्छा हो सकता है आम तो पर कितने horizon के लिए मतलब क्योंकि जब हम एक normal financial planning की बात करते हैं हम एक goal set करते हैं और एक अवधी set करते हैं दिविटर इल फंड को हम कौन सी काटेगरी में रखेंगे in terms of goal planning और हमारा जो एक investment horizon है उसके और साथी एक regular income पाने के लिए क्योंकि हमें मालूम है dividend जब company डिक्लेयर करती हैं तो उसके बाद हमें regular income भी मिल सकती है तो वो पूरा process कैसा रहता है इसमें जी स्वाती तो देखिए जैसा मैंने बोला यह है तो equity category तो goal planning के लिहाद से आप इसे long term category में ही डालेंगे आपका minimum जो अवधी है जो horizon होना चाहिए इसके लिए वो कम से कम तीन से 5 साल का होना चाहिए 5 साल से उपर का horizon is more advisable because क्या होता है market के cycles में ये stocks अलग-अलग तरह के से production करते हैं तो अगर बहुती growth oriented momentum oriented cycle है तो dividend yielding जो stocks होते हैं वो इतना अच्छा production नहीं कर पाते हैं एक जो एक जिसे बोलते हैं थोड़ा सा दबावा phase होता है market का या फिर जो बहुती क्या बोलते हैं जिसमें तेजी इतनी न हो मंदी वाला phase हो या वैसे phase में dividend yielding stocks अक्सर अच्छा करते हैं तो उस लिहाद से horizon आपका बड़ा होना चाहिए दूसरी बात जो ध्यान रखने की है स्वाती वो यह कि यहां पर dividend income के लिहाद से अगर आप देखेंगे तो वो अब investors के हाथ में पूरी तरह से taxable होती है तो जो भी income आएगी आपको अगर आप वो dividend के हिसाब से ले रहे हैं अपने fund में fund से तो वो आपकी पूरी तरह से taxable हो जाएगी आपकी income में add हो जाएगी तो अगर आप highest income bracket में है या 20% के उपर वाले income bracket में है तो यह category से आप dividend option मत लीजिए आप इस category में growth option में जाईए और वह हाँ अगर आप बहुत ही lowest tax bracket में है या फिर आप tax bracket में नहीं है जो कि retired people के लिए होता है अकसर तब आप इससे regular dividend income भी ले सकते हैं तो वो tax के लिहाद से आपको थोड़ा इस category में संभल के रहना होगा कि आप कौन से option का चुनाव करते हैं यहाँ पर और कौन से funds हैं जो अभी जिस पर हम चर्चा कर सकते हैं options निवेशिकों के पास कौन से अच्छे good yield यहाँ पर different yield funds के हैं मोहित जी स्वाथी तो यहाँ पर चार-पांच अच्छे options हैं इंडस्ट्री में यह बहुत ही पुराने fund है सारे ज्यादा तर नए इस category में नए launches देखने को नहीं आये बहुत सालों से because growth का यह momentum का market रहा है तो इतना category यह चला नहीं है बट जो पुराने fund है उसमें ICSF Prudential का dividend deal fund आधिते बिल्ला सनलाइफ का dividend deal fund Franklin Templeton का एक Templeton India equity income fund है जो भी काफी पुराना है एक HDFC का अभी हाल ही में एक नया launch आया था HDFC dividend deal fund और UTI का dividend deal fund यही 4-5 अच्छे funds हैं जिनका AUM भी थोड़ा substantial है और अगर आप इनका प्रदर्शन देखेंगे स्वाती last 1 साल का तो इसमें से जो 5 नाम मैंने लिए उसमें से 3 नामों ने last 1 साल में positive return दिया है जबकि market overall आपका negative रहा है तो यह आपको दर्शाता है कि इनका जो underlying portfolio है वो काफी resilient है पर अगर आप इनका long term track record देखेंगे 5 साल या since inception का track record तो यह market के line में ही है बट इनका volatility अगर आप देखें तीन साल का या 5 साल का जो की standard deviation होता है तो वो काफी कम होता है इन funds का तो जिन निवेशकों को चाहिए कि भाई बहुत ज़ादा उतार चड़ावना हो stable स्थिड़ता बनी रहे fund में और एक consistent तरीके से return आता रहे उनकी लिए ये category बहुत ही अच्छी है इसमें अगर आप देखेंगे तो ICISI वाला जो fund है dividend yield वो काफी अच्छा है UTI वाला भी बहुत अच्छा चल रहा है और Templeton वाला fund भी बहुत पुराना और बहुत अच्छा है ओके तो ये dividend yield funds के कुछ विकलपों पे हमने चर्चा की है एक caller भी इस वक्त हमारे साथ है उनसे भी बाकशीत कर लेते हैं चर्चा आगे भी जारी रखेंगे नागपुर से दीक्षा पांडे इस वक्त हमारे साथ है दीक्षा बहुत स्वाधत करते हैं हम आपका अपने शो में आप अपनी financial planning को लेकर अपना सवाल पूछ रही थी मैं आपसे समझना चाहती हूँ आपने investment शुरू कर लिया है या पर जो funds आपने बताये थे हमें अपने mail पर उन funds में अभी आप invest करना चाहा रही है मैं मेरी age 24 है और मैं अभी मैंने planning किया और मैंने short किया है सारे mutual funds अपने लिए है तो मुझे वही आपसे recommendation के कि मेरे analysis के साप से मेरे यह ठीक होंगे क्या start करने के लिए ओके तो आपने short list किये है funds अभी investment शुरू नहीं किये है राइट मैं हाँ इस महीनी से ही मैं start कर रहे हूं तो मतलब 5 funds आपने चूज किये हैं जिसमें आपकी planning है 15,000 के SIP आप शुरू करें मैं जल्दी से funds repeat कर देती हूं आपके पराग फारिक flexi cap में 5,000 की planning है kotex small cap में 3,000 access mid cap में 3,000 की planning idfc sterling value में 2,000 की planning आइसे आइसे floating rate में 2,000 की planning आप के रहे हैं 40 years की उम्र तक आपको 5 क्रोर रुपे चाहिए कोई खास लक्षे बस घर करीब में खुद कांश लिया तो 24 years में तो आपने सबसे अच्छा काम यह के कि आपने बहुत सही time पे शुरुवात की सिर्फ घर कर इतनी का लक्षे रख है और कोई और कोई लक्षे नहीं है आपके retirement obviously but मुझे start up start करना है तो उसके लिए भी कुछ funds लगेंगे retirement okay start up करना है तो after how many years क्योंकि अभी तो export है हमारे साथ वह आपके सवाल का भी जवाब देंगे start up शुरू करने का कब तक plan है after 15 years maybe yeah okay 15 years तो आपको क्या लगता है कितने पैसे की जरूत पड़ेगी आपको उसमें कुछ सोचा उसके बारे में okay कोई बात नहीं आपकी हिचक जायज है it's okay आपने तो शुरुवात ही किया अभी हमारे एक्सपर्ट इसलिए है और एक छोटा से सवाल आपसे जिससे पहले में मोहित से पूछूंगी यह जो आपने फंड शॉट लिस्ट किये हैं दीक्षा यह आपने खुद से किये हैं कि किसी की रेक्मेंडेशन पर किये हैं जो पढ़ा है उसी के बेसिस पर डाइवर्सिफाइ करने की कोशिश किये हैं किस तरीके की दीक्षा ने अपने फंड से लेक्ट किये हैं अभी उन्हें इन्वेस्मेंट शुरू नहीं किये हैं इन्वेस्मेंट शुरू करेंगे 40 अर्स माफ कीजिये 40 साल के उम्र तक 5 करोड का इनका लक्ष है एक स्टार्ट अप भी शुरू करना है ये कह रही है उसके लिए भी इनको पैसो की जरूरत पड़ेगी फिलाल रकम के लिए वो अभी उतनी confident नहीं है कि कितना हो लग सकता है पर इनकी प्लानी के बारे में बोलिये जिसकी शुरूरत अभी ने करनी है जी स्वाती, सबसे पहले तो मैं दीक्षा को भराई देना चाहूंगा I think जिस उम्र पे उन्होंने ये सब सोच लिया है और अल्रेडी प्लान कर लिया है वो काबले तारीफ है चॉइस साल की उम्र में अगर उन्होंने खुद से स्टडी करके स्कीम्स निकाल दी है अच्छी बात ये है कि इन्होंने सारी ही कैटेगरीज का सेलेक्शन किया है अमूमन जितनी कैटेगरीज ले सकती थी उन्होंने काफी अच्छे से इसको डाइवर्सिफाय भी किया है और स्टार्टप भी करना चाहती है खुद का रिटार्मेंट के बारे में भी सोच रही है गोल्स के बारे में भी सोच रही है बहुत अच्छी बात है देखिए मैं quickly इसका एक छोटा सा जिस नजरी से मैं देखता हूँ मैं उससे बताता हूँ तो सबसे पहली बात अगर आपको 5 करोड रुपे 16 साल में चाहिए तो यह थोड़ी बड़ी रकम है अगर हम 12% का return assume करें तो 5 करोड 16 साल में जमा करने के लिए तीक्षा आपको करीब 87,000 की SIP मंतली करनी पड़ेगे अब यह रकम थोड़ी बड़ी है अभी कि आपकी SIP की planning से तो मेरा सबसे पहले आपको सला यह होगी कि आप यह जो 40 का जो आपका target है आप 5 करोड का जो लक्षे आप रख रही है उसे आप थोड़ा आगे बढ़ाईए अपने retirement के हिसाब से आप उसे consider करिए और उसे 50 की साल पे रखेंगे तो आपको करीब 4,000 रुपे का SIP करना पड़ेगा और 50 की age पे आप यह लक्षे पूरी तरह से हासल कर सकती हैं सबसे पहली बात आप हर साल अपने SIP के amount को जरूर बढ़ाएंगी जिस तरह से आपका job चलेगा आपकी आगे क्या बोलते है working life रहेगी उससे साब से आप उसे भी बढ़ाते रहे तो आप इस लक्षे को जल्दी से जल्दी हासल कर पाएंगी सबसे पहली बात दूसरी बात अभी आपने करीब 87% equity और 13% debt का एक portfolio बनाया जो काफी अच्छा है थोड़ा debt जरूर होना चाहिए emergency corpus के हिसाब से या कभी चोटे लक्षों के लिए debt fund का चुनाव बहुत जरूरी है portfolio में पर यहां आपने ICSF floating rate debt fund का चुनाव किया है मुझे लगता है यह बहुत ही complex category है किसी भी retail निवेशक के लिए और जब तक कि आप पूरी तरह से इस category को समझ ना ले इसके underlying options को समझ ना ले इससे थोड़ा दूर रहना चाहिए हाला कि कहते यह है कि इसमें अमोमन floating rate instruments होते हैं जो कि market के rate के साथ में reprise होते रहेंगे और जैसे rate उपर जाएगा बैसे इस fund के yield बढ़ते जाएंगे बट हकीकत में ऐसा देखने में नहीं आया last 2 साल में तो मेरे लिहाद से आपको एक short term debt fund में चले जाना चाहिए फिलहाल क लिए equity के लिहाद से आपका portfolio काफी अच्छा सा diversified है आपने almost सारी categories cover कर लिए वहाँ पर बस एक large cap का चुनाव आपने नहीं किया है मुझे लगता है कि कि किसी भी portfolio की शुरुआत करते हुए आपको सबसे पहले एक अच्छा large cap fund ज़रूर लेना चाहिए अपने portfolio में तो वहा portfolio को और robust कर दीजिए तो बाकि आइधिंक आपने काफी अच्छे से प्लाइन किया है मने गुरू में मोहमद रिजवान जोधपुर से महमद जी बहुत स्वागत करते हैं आपका शो में पताइए क्या सवाल है आपका अपका है कि पताइए सर क्या सवाल पूछना चाहरे है ह तो वो शू करने योजना में इन्वेस्ट करने चाहिए या फीप चाहिए या को इसमोल के फंड लेना चाहिए दो गुडिया मेरे दो बच्चिया है एक यह आर साल है कि छे साल है ठीक है एक बात बताईए आप यह आई से प्रू ब्लू चिप में कितना माउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं तेन तीस सो रुपे का तीन अजर तीन सो का है और मेरा एसस में दो अजर का है ओके हाँ वही समढ़ना चाह रहे थे और इसके अलावा कोई गोल्स नहीं आपका क्या है बेटियों की शादी पढ़ाई इसका लक्षे है आपका जो आप कंप्रीट करना चाहते है जी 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 ओके और कोई अमाउंट सेट नहीं कि आपने कि कितने अमाउंट आपको चाहिए होगा उनकी पढ़ाई के लिए मेंली अभी तो पढ़ाई पहले लक्षे आएगा हम कोशिश करते हैं आप हाँ अमाउंट तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा वो भी इंफलेशन जोड़कर कि कितना आपको 10 साल के बाद या 12 साल के बाद जरूरत पड़ेगी बेटियों के लिए वो आपको पहले जोड़कर उसी हिसाब से आपको SIP करनी चाहिए चले मैं मोहित से पूछते हैं मोहित जरा बताईए इनकी SIP तो अभी 5300 की है और जैसा है बता रहे हैं कि इन्होंने कोई अमाउंट सेट नहीं किया लेकिन हाँ 4000 रुपए की जो बचत है वो कहीं पर लगाना चाह रहे है तो वो सुकन्या समरिदी में डालें किसी PPF में डा जी स्वाति तो सबसे पहले मोहमद रिजवान जी अगेन मैं आपको बताई देना चाहूंगा आप मेरे होम टाउन से हैं और मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं देखता हूँ कि लोग अपनी लड़कियों के लिए प्लैनिंग कर रहे हैं तो यह आपने सही कदम उठा आया हूँ कि जो equity mutual funds हैं वो आपको return सबसे जादा देंगे किसी भी दूसरी debt scheme के comparison में चाहे वो PPFO सुकन्या समरिदी हो या कोई दूसरा government का scheme हो FBs हो या कुछ भी हो पर जो आपका specific case है वहाँ पर मैं आपको यह बोलना चाहूंगा कि फिलहाल क्योंकि आपकी बच्चियों की जो उमर है वो 8 और 6 साल की है आप सबसे पहले इनका सुकन्या समरिदी में 2000 का निवेश कर दीजे जो आपके पास 4000 की extra बचत हो रही है उसका इसका कारण इसका कारण ये है कि 10 साल की age तक ही आप सुकन्या समरिदी account खुलवा सकते हैं उसके बाद में allowed नहीं होगा और यह सिर्फ girl child के लिए government की बहुती special scheme है सुकन्या समरिदी अकेली ऐसी scheme है जिसकी की जो ब्याज की दर है वो सबसे ज़ादा होती है सारी small saving scheme के comparison में तो चाहे PPF हो या कुछ भी और small saving scheme हो उसके comparison में सुकन्या समरिदी का जो rate है वो सबसे ज़ादा रहता है और अभी इसमे 7.6% क rate चल रहा है जो की पूरी तरह से tax free है साथ ही में आपको इसमें ATC के अंतरगत छूट भी मिल जाएगी 1.5 लाग रुपे तक का तो इसको तो आप आँख बंद करके दोनों लड़कियों के नाम पे सुकन्या समर्थी खाता खुलवा दीजिए और उसमें आप regular contribution भी शुरू कर दीजिए यह मैं इसले बोलना चाहरा हूँ क्योंकि 10 साल के बाद आप यह कर नहीं पाएंगे तो इसका जितना जल्दी आप शुरुवात करेंगे उतनी ही जाधा compounding का benefit आएगा उतनी बड़ी रकम आप इनकी 18 साल की उम्रपे और 21 साल की उम्रपे एक खटा कर पाएंग दूसरी बात जैसे ही आप थोड़ी सी और रकम बचा पाते हैं तो आप फिर equity mutual funds की तरफ जाएए वहाँ पर आप कोई large cap fund या फिर कोई multi cap flexi cap fund को आप अपने portfolio में शामिल करेंगे अभी जो आपने दो fund लिये हैं अपने portfolio में बहुत ही अच्छे fund है आईसे ऐसे prudential blue chip fund और जो मिराय का fund है दोनों ही बहुत अच्छे fund है तो आप उनको बनाये रखे उनकी रकम को धीरे धीरे बढ़ाएए और जहां हो सके जहां आपको एक मौका मिलता है वहाँ पर आप एक flexi cap fund का चुनाव करके अपने portfolio में शामिल करें अब जहां तक बात है कि कितनी रकम आपको बचानी पड़ेगी देखिए इसका जवाब ना थोड़ा mathematical है इसको compute करना मुश्किल होता है कि आप किस तरह की पढ़ाई उनके बारे लिए सोच रहे हैं बट अगर एक normal college की fees मैं देखूं आज की date में अगर मान लीजे हो कहीं आगे higher education के लिए जाती है MBA, engineering इस तरह का आज के लिहाज में आज के price के हिसाब से target रखना चाहिए और 20 साल के बाद वो कितना हो सकता है उसके हिसाब से आपको planning करनी पड़ेगी 50 लाग में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 18 से लेकर कम से कम 24 साल तक आपको पढ़ाई का खर्चा आएगा उसमें graduation और higher graduation में दोनों को मिला के मान रहा हूँ तो हो सकता है इसे थोड़ा कम भी आए पर आप कम से कम 20 से 30 लाग रुपे आज की value पर मानेंगे तो आपको 12 साल बाद inflation adjusted इसकी एक रकम निकालनी पड़ेगी मुझे लगता है मोटा मोटी तरीके से अगर आप देखें और मैं अगर इसको roughly compute करने की कोशिश करूँ स्वाती mentally अगर मैं 7% का inflation मान लू education में जो की होता है इससे जादा ही होता है तो आप 10 साल में इस रकम को double मान लीजिए यानि की जो 8 साल की लड़की है जब वो 18 साल की होगी तो उसकी college का खर्चा अगर आज 15 लाग है तो वो 30 लाग हो जाएगा उस time के हिसाब से तो जो अगर आज का 30 लाग का total खर्चा है वो आप मान लीजिए 60 लाग हो जाएगा या 50 लाग का है तो वो एक करोड का हो तो बहुत अच्छा रहेगा दोनों लड़कियों के लिए शामिल हुए आज मानी गुरू में बस इतना ही रुकते हैं ब्रेक के लिए आप भी पूछना चाहते हैं सवाल तो तरीका आपको दिखा देते हैं अपना पूरा नाम प्रॉपर सवाल के साथ अपनी उम्रे और अपना फोन नंबर जरूर लिखिएगा और फिलाल इस शो मे दीजे इजाज़त नमस्तार